नमस्कार दोस्तों, अभिनव क्लासेस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों आज की इस कड़ी में अपन स्टार्ट करते हैं रीजनिंग का चैप्टर अपना Clock. देखिए दोस्तों Clock घड़ी, और दोस्तों देखिएगा इससे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बेसिक क्या है, पहले सबसे पहले अपन इसके बेसिक की बात करेंगे। बेसिक के बाद में जो कौन कौन सी टाइप होती है, टाइपों के बारे में सारी बातों के बारे में बात करने वाले हैं अपन। तो सबसे पहली बेसिकली बात करूं ना मैं, तो बेसिकली बात क्या होगी, हमारे जो क्वेश्चन आते हैं वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं एनालॉग Clock से, यानी डिजिटल वाले क्वेश्चन नहीं आते हैं। जो भी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारे क्वेश्चन होते हैं एनालॉग Clock से। एनालॉग Clock का मतलब सीधी सीधी भाषा में अगर मैं कहूं तो जो घड़ी का प्रयोग होता है, हमारे सुइयों वाली घड़ी का प्रयोग किया जाता है, सुइयों वाली घड़ी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसका बेसिकली बातें अपन बात करें, जैसे मान लीजिए दोस्तों ये अपनी घड़ी है और देखिएगा वर्ताकार Clock का अपन प्रयोग करें तो एक वर्त जो होता है दोस्तों वो वर्त होता है 360 डिग्री का। कितने डिग्री का? 360 डिग्री का। मैं कह सकता हूं ये जो घड़ी है दोस्तों, यहां इसमें 12 अंकित हैं, यहां आपने 3 अंकित किया है, यहां आप 6 अंकित कर रहे हैं, यहां आपके द्वारा 9 अंकित किया गया है। 12 3 6 9। और दोस्तों देखिएगा ये जो 12 है, 3 है, 6 है, 9 है, इनको अन्य के मुकाबले थोड़ा सा हाईलाइट करके प्रेजेंट किया जाता है। और इनको हाईलाइट करने का सीधा सीधा रीजन ये होता है दोस्तों, फिक्स तीन बजे, फिक्स तीन बजे जो एंगल बनता है दोस्तों वो एंगल बनता है 90 डिग्री का। फिक्स तीन बजे जो कोण बनता है कितने डिग्री का बनता है? 90 डिग्री का। फिक्स नौ बजे जो एंगल बनता है कितने डिग्री का बनता है? 90 डिग्री का। फिक्स छह बजे जो एंगल बनता है वो एंगल बनता है 180 डिग्री का। और फिक्स 12 बजे जो एंगल होता है वो होता है 360 डिग्री या 0 डिग्री का, 360 डिग्री या 0 डिग्री का। इसलिए दोस्तों तीन छह नौ बारह, तीन छह नौ बारह को अन्य के मुकाबले थोड़ा सा हाईलाइट करके प्रेजेंट किया जाता है। तो निश्चित आप कह सकते हैं इसमें कि फिक्स तीन बजे नब्बे का, फिक्स नौ बजे नब्बे का, फिक्स छह बजे एक सौ अस्सी का और फिक्स बारह बजे तीन सौ साठ डिग्री का एंगल बनता है। अब देखिएगा सिंपल सी बात है, अपना अपन कह सकते हैं इसमें जो घड़ी है एनालॉग है, सुइयों वाली घड़ी है। इस सुइयों वाली घड़ी में मुख्यतः जो अपनी सुइयां होती हैं वो सुइयां दोस्तों कितनी होती हैं? तीन सुइयों के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले अपन बात करेंगे सबसे बड़ी सुई, सेकंड वाले सुई, उसके बाद में मंझली सुई, मिनट वाली सुई, उसके बाद में बात करेंगे सबसे छोटी वाली सुई, घंटे वाली सुई के बारे में बातें करने वाले हैं दोस्तों। तो देखिएगा ये तो पूरा आप ये समझ चुके होंगे कि बारह तीन छह नौ को हाईलाइट क्यों किया जाता है। फिक्स तीन बजे और नौ बजे नब्बे डिग्री कोण के कारण, फिक्स छह बजे एक सौ अस्सी बनता है, फिक्स बारह बजे तीन सौ साठ का कोण बनता है, इसलिए अन्य के मुकाबले हाईलाइट करते हैं। अगली जो बात करें, अगली विशेषता की बात करें अपन, हमारे सामने देखिए दोस्तों ये जो Clock है, इस Clock में देखिएगा जो अपनी सुइयां हैं दोस्तों, वो सुइयां हैं मुख्यतः तीन, और तीन सुइयों में सबसे जो बड़ी सुई है, सबसे बड़ी सुई के बारे में बात करूं तो ये सुई है दोस्तों सेकंड वाली। इससे छोटी सुई के बारे में बात किया जाए, छोटी सुई के बारे में, ये सुई है दोस्तों मिनट वाली। और सबसे जो छोटी सुई है वो सुई किसको इंडिकेट करती है? घंटे वाली सुई को। किसको? घंटे वाली सुई को। और ये जो पूरी घड़ी है एक सर्किल है, वर्ताकार है, और ये जो वर्त है कितने डिग्री का होता है? 360 डिग्री का। कितने डिग्री का? 360 डिग्री का। तो मैं कह सकता हूं ये जो घड़ी है ये टोटल जो एंगल बनता है कितने डिग्री का एंगल बनता है? 360 डिग्री का। अब ये जो सुइयां दोस्तों आप देख पा रहे हैं, तीनों सुइयां, इनका कार्य क्या रहता है? चक्कर लगाना। सीधी सी बात यह, घड़ी की सुइयों की फितरत क्या है? न तो खुद टिकती है, न अपने आप को, अपने को, अपने को स्वयं को टिकने देती है। जैसे समय का पहिया घूमता है वैसे अपन भी घूमते रहते हैं। तो इनकी जो घूमने की गति है ना, उसके बारे में थोड़ा सा अपन बात करने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहले चक्कर कौन सा पूरा करेगी, इस बात की बात आती है तो आपको पता है सबसे पहले चक्कर वो सुई पूरा करती है जो सबसे तेज चलती है। भाई सबसे पहले चक्कर या सबसे पहले पूरा एंगल 360 डिग्री का किसके द्वारा बनाया जाएगा? ये बनाया जाएगा जो सबसे तेज चलती है उसके द्वारा ये एंगल बनाया जाएगा। और इनमें सबसे तेज चलने वाली जो सुई है दोस्तों वो सुई है सेकंड वाली सुई। कौन सी सुई है? सेकंड वाली सुई। तो सेकंड वाली सुई के बारे में अगर अपन बात करें तो मैं कह सकता हूं दोस्तों कि सेकंड वाली जो सुई है वो पूरा 360 डिग्री का जो एंगल है ये बनाने में कितना समय लगेगी उसके बारे में बात करें तो देखो यहां से चलकर दोस्तों देखिएगा, यहां से चलकर यहां तक वापस आने में पूरा एंगल बनेगा कि नहीं बनेगा। अब यहां से चलकर यहां तक आने में पूरा जो एंगल बनेगा ये पूरा एंगल तो 360 का है। कितने का है? 360 डिग्री का। और देखिए दोस्तों यहां से चलकर यहां तक में पूरा 360 का एंगल बनाने में जो समय इसको लगा है ना, वो समय लगता है 60 सेकंड। मैं कह सकता हूं पूरा राउंड कितने समय में? 60 सेकंड में पूरा राउंड पूरा कर लिया जाता है। तो मैं कह दूंगा कि सेकंड वाली सुई जो है दोस्तों वो 60 सेकंड में, कितने सेकंड में? 60 सेकंड में कितने डिग्री का कोण बनाती है? 360 डिग्री का कोण बनाती है। चलिए दोस्तों ये तो 60 सेकंड की बात थी। अगर आपसे ऐसा पूछे यार इसी सुई का अगर एक सेकंड का पूछा जाए, कितने सेकंड का? एक सेकंड का। इसी सुई का अगर एक सेकंड के बारे में पूछा जाए तो एक सेकंड का आपको एंगल बताना है तो आप 360 में 60 का भाग देंगे। 360 में किसका भाग देंगे? 60 का। जैसे ही 360 में 60 का भाग देंगे आप दोस्तों तो निश्चित या जो एंगल आएगा कितने डिग्री आएगा? 6 डिग्री आने वाला है। ये बात आप दोस्तों निश्चित याद रख सकते हैं कि सेकंड वाली सुई एक सेकंड में 6 डिग्री का कोण बनाती है। सेकंड वाली सुई एक सेकंड में 6 डिग्री का कोण बनाती है और 60 सेकंड में जो एंगल बनता है कितने डिग्री का होता है? 360 डिग्री का होता है। इसके बाद में जो दूसरा नंबर आने वाला है दोस्तों वो नंबर आता है इससे जो थोड़ा सा कम तेज चलती है वो सुई है दोस्तों मिनट वाली सुई। कौन सी सुई है? मिनट वाली सुई। अब इसके बारे में चर्चा करते हैं अपन। अगर मिनट वाली सुई के बारे में चर्चा करें अपन तो मैं ये कह सकता हूं कि दोस्तों मिनट वाली सुई देखिए यहां है, जैसे मान लीजिए तीन पे, और तीन से चलकर वापस पुनः यहां तीन पर आएगी, तभी तो बताओ पूरा एक एंगल हो सकता है ना। और यहां से चलकर वापस यहां आने का मतलब ये पूरा तो 360 डिग्री एंगल बना है इसने, लेकिन पूरा एंगल बनाने में इसको जो समय लगा है वो समय लगा है 60 मिनट। मैं कह रहा हूं कि यहां से लेकर यहां तक आने में इसको जो समय लगा है वो समय लगा है 60 मिनट। तो मेरे द्वारा कहा जाएगा दोस्तों 60 मिनट में मिनट वाली सुई जो कोण बनाती है कितने डिग्री का बनाती है? 360 डिग्री का। 60 मिनट में इसका जो एंगल बनता है कितने डिग्री का बनता है? 360 डिग्री का। चलो यार 60 मिनट में 360 बनाया, 60 मिनट में 360। तो यार दोस्तों एक मिनट की बात करूं ना मैं, तो एक मिनट में एंगल जो बनने वाला है बताओ कितने डिग्री का? 6 डिग्री का। ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि मिनट वाली सुई जो है वो एक मिनट में 6 डिग्री का कोण बनाती है। मिनट वाली सुई है जो एक मिनट में 6 डिग्री का कोण बनाती है। अब चलते हैं अगली बात पे कि चलो यार एक मिनट में तो इसने 6 डिग्री का कोण बनाया, लेकिन अगर आपसे एक सेकंड के बारे में जान ले कि मिनट वाली सुई एक सेकंड में कितना एंगल बनाएगी, एक सेकंड में कितना एंगल बनाएगी, तो आपके द्वारा कहा जाएगा यार मिनट वाली सुई का एक सेकंड का कार्य कितने सेकंड का? एक सेकंड का। तो एक सेकंड का कार्य पूछे ना दोस्तों, तो बताओ 360 में जैसे मान लीजिएगा एक मिनट में 6 डिग्री, एक मिनट में टोटल जो सेकंड होती है ना वो कितनी सेकंड होती है बताओ? 60 सेकंड होती है। क्या मैं इसको ये भी कह सकता हूं कि यार 60 सेकंड में 6 का बनाए, 60 सेकंड में कितने का बनाए? 6 का। तो एक सेकंड का पूछे ना तो 6 में 60 का भाग देंगे, क्या बताओ एक बटा दस डिग्री आना एक नहीं आना? तो आप कह देंगे मिनट वाली सुई एक सेकंड में एक बटा दस डिग्री चलती है, मिनट वाली सुई एक सेकंड में एक बटा दस डिग्री चलती है। कितने डिग्री? एक बटा दस डिग्री चलती है। ये हुई पूरी मिनट वाली सुई के बारे में बात। अगर दोस्तों अब आगे अपन बात करें सबसे छोटी और सबसे स्लो चलने वाली जो सुई है वो दोस्तों है घंटे वाली सुई। कौन सी सुई है? घंटे वाली सुई। अब मान लीजिए घंटे वाली सुई जैसे माना कि आपकी यहां है, यहां से चलकर यहां तक आने में पूरा राउंड लगाएगी, लेकिन यहां से चलकर यहां तक आने में जो पूरा राउंड लगेगा इसमें इसको जो समय लगेगा ना वो समय लगने वाला है दोस्तों 12 घंटे। कितने घंटे? 12 घंटे। मैं कह दूंगा 12 घंटे में कितने डिग्री का? 360 डिग्री का। तो मेरे द्वारा क्या कहा जाएगा, अगली चीजों के बारे में बात करें, अपन बात करते हैं घंटे वाली सुई के बारे में। किसके बारे में? घंटे वाली सुई के बारे में। तो घंटे वाली जो सुई जो एंगल बनाती है बताओ यार 12 घंटे में कितने डिग्री का? 360 डिग्री का। 12 घंटे में कितने डिग्री का? 360 डिग्री का।
एक घंटे में जो एंगल होगा बताओ 360 में किसका भाग लगाना है आपको? 12 का। तो एक घंटे में इसका एंगल कितने डिग्री आएगा? 30 डिग्री। बताओ कितने डिग्री? 30। ये बात अपने को याद रखनी है कि घंटे वाली जो सुई है वो एक घंटे में कितने डिग्री का दोस्तों? 30 डिग्री का कोण बनाती है। कितने डिग्री का? 30। अगर इसी का एक मिनट का पूछे, कितने मिनट का? एक मिनट का। तो अगर इसी का एक मिनट का पूछे, तीस में अपन साठ का भाग देंगे, कितना आएगा? एक बटा दो। मैं कह सकता हूं एक बटा दो डिग्री का। कितने डिग्री का? एक बटा दो डिग्री का। आप कह देंगे मिनट वाली सुई एक मिनट में आधा डिग्री का या एक बटा दो डिग्री का कोण बनाती है। चलो यार ये तो एक मिनट का हुआ। अगर दोस्तों आपसे मान लीजिए एक सेकंड के बारे में पूछ ले कि यार एक सेकंड में कितना बनाए, कितने सेकंड में? एक सेकंड में। तो एक सेकंड का अगर आपसे पूछा गया है तो दोस्तों देखिए कैसे सोल्व करेंगे। इसको लिखा जाएगा एक बटा एक सौ बीस डिग्री। क्या लिखा जाएगा? एक बटा एक सौ बीस डिग्री। आपके द्वारा लिखा जाएगा एक बटा एक सौ बीस डिग्री। वो कैसे दोस्तों देखिएगा, एक घंटे में तीस डिग्री का बन रहा है, एक घंटे में जो मिनटें होती हैं वो मिनटें होती हैं साठ मिनट। कितने मिनट? साठ मिनट। और अगर एक घंटे में सेकंड की बात करूँ ना तो टोटल सेकंड होती है छत्तीस सौ सेकंड है। कितने सेकंड होती है? छत्तीस सौ। अगर छत्तीस सौ सेकंड में तीस का बन रहा है, छत्तीस सौ सेकंड में तीस का बन रहा है और हमें एक सेकंड का चाहिए दोस्तों, तो तीस में छत्तीस सौ का भाग देंगे, कितना आ जाएगा? एक बटा एक सौ बीस। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि घंटे वाली सुई है जो एक सेकंड में जो कोण बनाती है ना, वो कोण होता है एक बटे एक सौ बीस का। दोस्तों कितने डिग्री का? एक बटे एक सौ बीस डिग्री का। इसके बाद में अगली विशेषताओं के बारे में बात करें, अगली इसकी विशेषता अगर अपन देखना चाहें ना तो क्या कह सकते हैं कि यार सुनिए दोस्तों, ये बताइए एक मिनट में कितना डिग्री चल रही है? छह। और जैसा कि आप इसको देख रहे हो, ये एक मिनट में कितना चल रही है? आधा डिग्री। कितना डिग्री? आधा डिग्री। रिपीट कर रहा हूं फिर से, घंटे वाली सुई एक मिनट में आधा चलती है, जबकि मिनट वाली एक मिनट में कितना? छह चलती है। तो एक्चुअली एक मिनट के बीच में, दोनों के बीच में जो गैप होगा कितने डिग्री का होगा? साढ़े पांच डिग्री का। कितने डिग्री का? साढ़े पांच डिग्री का। मैं कह दूंगा एक मिनट के दौरान, एक मिनट के दौरान दोनों छोटी सुइयों के मध्य जो अंतर होता है ना, वो अंतर होता है दोस्तों साढ़े पांच डिग्री का। कितने डिग्री का? साढ़े पांच डिग्री का। तो मेरे द्वारा कह दिया जाएगा एक मिनट में दोनों सुइयों के मध्य जो अंतराल होगा दोस्तों, वो अंतराल होने वाला है साढ़े पांच डिग्री का। दोस्तों कितने डिग्री का? साढ़े पांच डिग्री का। ये इसका पूरा का पूरा अपना बेसिक है, ये पूरा का पूरा बेसिक फॉर्मेट है। अब जो बेसिक से क्वेश्चन कैसे बन के आता है, सबसे पहले बेसिक वाले क्वेश्चनों की बात करेंगे। डायरेक्टली अपन एच एम वहां तक नहीं जाने वाले हैं, अपन सीधा सीधा बेसिक वाले क्वेश्चनों की बातें करने वाले हैं। अब देखिए इस बेसिक से कैसे क्वेश्चन बन के आता है उसके बारे में अगर अपन बात करना चाहें तो क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं अपन, और क्वेश्चन है देखिएगा, 45 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। क्वेश्चन आपसे पूछा है कि 45 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। आपसे पूछा जा रहा है कि 45 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। ध्यान देने वाली बात है दोस्तों, क्या पूछा है, कितने सेकंड का पूछा है, 45 सेकंड का। और कौन सी सुई की बात कर रहे हैं, घंटे वाली सुई की। कौन सी सुई की बात कर रहे हैं, घंटे वाली सुई की। अंतरित कोण पूछा है, घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण। क्या अगर हमें एक सेकंड का मालूम है तो 45 सेकंड का बताने में किसी प्रकार की कोई दुविधा नहीं। कैसे, एक सेकंड के बारे में बात करूं, घंटे वाली सुई एक सेकंड में चलती है एक बटा एक सौ बीस डिग्री, सारा अपने को मालूम है। अभी देखिएगा अपन पीछे पूरा पढ़ के आए हैं, पूरा कॉन्सेप्ट दोबारा से क्लियर करवा देता हूं। 12 घंटे में 360 का बन रहा है जी, एक घंटे में कितने का, 30 का बन रहा है, एक मिनट में जो बन रहा है कितना बन रहा है, आधा बन रहा है, और एक सेकंड में कितना, एक बटा बीस, एक सौ बीस, एक सेकंड में एक बटा एक सौ बीस। अगर एक सेकंड का मालूम हमें एक बटा एक सौ बीस है दोस्तों, तो अगर दोस्तों एक सेकंड का मालूम है तो 45 सेकंड का बताने में किसी प्रकार की कोई दुविधा होने वाली क्या, नहीं होने वाली। और क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है, क्वेश्चन के लैंग्वेज में ध्यान दें यार आप, कि 45 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। 45 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा, तो घंटे वाली सुई एक सेकंड में एक बटा एक सौ बीस चलती है। और देखिए कितने से का, सेकंड का बताना है, 45 का, तो मल्टीप्लाई अपन इसको किससे करेंगे, 45 से। अगर 36 का पूछा होता 36 से कर देते, 45 का पूछा है तो सीधी सीधी बात है, Solution क्या होगा, पंद्रह तीन पैंतालीस और पंद्रह इंटे एक सौ बीस, तो जो आंसर आया अपना वो आंसर आएगा दोस्तों तीन बटे आठ डिग्री का। कितने डिग्री का, तीन बटे आठ डिग्री का। तो मेरे द्वारा निश्चितता कह दिया जाएगा कि 45 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण कितने डिग्री का होगा, तीन बटे आठ डिग्री का। कितने डिग्री का, तीन बटे आठ डिग्री का होगा। आगे चलते हैं दोस्तों, कैसा और क्वेश्चन पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन है 36 सेकंड में 36 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। 36 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। ये दोस्तों आपसे पूछा गया कि 36 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। कैसे मैनेज करना है अपने को देखिएगा। कितने सेकंड का पूछा है दोस्तों? 36 सेकंड का। जैसा कि आपको विदित है घंटे वाली सुई एक घंटे में कितना चलती है? एक बटा एक सौ बीस डिग्री। कितना चलती है? एक बटा एक सौ बीस डिग्री। घंटे वाली सुई एक घंटे में चलती है, एक सेकंड में चलती है एक बटा दोस्तों एक सौ बीस डिग्री। आपसे कितने का पूछा है? 36 का पूछा है ना। आपको 36 का भाग नहीं लगाना है यार दोस्तों, एक सेकंड का देकर 36 का पूछा तो 36 से इसको क्या करने वाले हैं आप? मल्टीप्लाई करने वाले हैं। जैसे देखो इसको सोल्व करना है, हम इसको गुणा करने वाले हैं किससे? 36 से। किससे सोल्व कर गुणा करने वाले हैं? 36 से। और दोस्तों 36 से गुणा करें तो 12 का भाग बताओ कितने बार? 3 बार। और यहाँ कितने बार? 10 बार। तो जो आंसर आने वाला है वो आंसर आएगा तीन बटे दस डिग्री का। बताओ कितने डिग्री का? तीन बटे दस डिग्री का। तो मैं निश्चितता कह दूंगा कि घंटे वाली सुई द्वारा 36 सेकंड में घंटे वाली सुई द्वारा जो अंतरित कोण होगा दोस्तों वो होगा तीन बटे दस डिग्री का। क्या पहला कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है? ये है घंटे वाली सुई का कॉन्सेप्ट, बेसिक से ऐसा क्वेश्चन पूछता है। अब अपन मिनट वाली सुई के बारे में बात करते हैं। कई बार हो सकता है मिनट वाली सुई के बारे में आपसे पूछा जाए। किसके बारे में? मिनट वाली सुई के बारे में। उस कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं अपन। आपसे पूछ लिया गया 45 सेकेंड में मिनट वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। 45 सेकंड में मिनट वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। कितने सेकंड में? 45 सेकंड में। कितने सेकंड में? 45 सेकंड में मिनट वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। अब बताओ कितने सेकंड का पूछा आपसे? 45 सेकंड का। और कौन सी सुई का? मिनट वाली सुई का। क्या दोस्तों मिनट वाली जो सुई है वो एक सेकंड में बताओ एक बटा एक सौ बीस डिग्री चलती है क्या? ये तो है एच वाली का। एम वाली की बात करूं तो एम वाली चलती है एक सेकंड में एक बटा दस। एच वाली है ना घंटे वाली सुई तो एक बटा एक सौ बीस और मिनट वाली चलती है एक बटा दस डिग्री का। हमसे किसके बारे में पूछा है? मिनट वाली के बारे में पूछा है। किसके बारे में? मिनट वाली के बारे में। तो आप क्या करने वाले हो? एक बटे दस को मल्टीप्लाई करने वाले हो पैंतालीस से। जैसे 45 से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा? 4.5 डिग्री। बताओ कितने डिग्री आएगा? 4.5 डिग्री का। यानी फाइनली आपके द्वारा जो आंसर लिखा जाएगा ना वो आंसर लिखने वाले हैं 4.5 डिग्री। क्या लिखने वाले हैं आप? 4.5 डिग्री। तो फाइनली जो आंसर लिखोगे आप वो क्या लिखोगे? 4.5 डिग्री का। ठीक है दोस्तों, एक सेकंड में एक बटा दस चलता है, 45 सेकंड का पूछा है, एक बटा दस गुणा पैंतालीस यानी आंसर आएगा 4.5 डिग्री का। दोस्तों आगे जैसे मान लीजिए मैं पूछ लिया आपसे कि 20 सेकंड में मिनट वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा, ये पूछा है 20 सेकंड में मिनट वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। कितने सेकंड का जानना चाहे दोस्तों? 20 सेकंड का। कितने सेकंड का? 20 सेकंड का। अब बताओ 20 सेकंड का जानना चाहे कि 20 सेकंड में मिनट वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा, 20 सेकंड में मिनट वाली सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। अगर इसके बारे में बताना है दोस्तों तो किस तरीके से मैनेज करेंगे? मिनट वाली सुई एक मिनट में एक बटा दस डिग्री चलती है। मिनट वाली एक मिनट में एक बटा दस डिग्री चलती है। हमें कितने सेकंड का बताना है? बीस का बताना है। तो मैं लिखूंगा यार एक बटा दस को अपन मल्टीप्लाई करेंगे बीस से, तो बताओ कितने डिग्री का आने वाला है? दो डिग्री का। कितने डिग्री का? दो डिग्री का। मैं निश्चितता बोल दूंगा कि मिनट वाली जो सुई है, कौन सी सुई? मिनट वाली सुई जो है वो एक जो आपकी 20 सेकंड है उनमें कितने डिग्री का कोण बनाने वाली है? दो डिग्री का। तो बेसिक से दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। एक क्वेश्चन और हो सकता है दोस्तों, तो आगे देखते हैं अपन अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा आपको? अब अपन बात करने वाले अंतरालों की। किसकी बात करेंगे? अंतरालों की। अंतराल के साथ साथ कई बार आपको एच का मान पूछ लेगा, कई बार आपको एम का मान पूछ लेगा, कई बार एस टू एम पूछ लेगा, कई बार एम टू एच पूछ लेगा। ये बताना बिल्कुल आसान होता है दोस्तों, इसलिए ये बेसिक पूरा क्लियर अपना होना जरूरी है। और बेसिक में क्लियर करने वाली बातें कौन सी हैं? पहली बात आपको ये ध्यान रखने वाली है कि घंटे वाली जो सुई है वो एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनाती है। घंटे वाली सुई एक घंटे में कितने डिग्री का? तीस डिग्री का। जबकि एक मिनट में घंटे वाली सुई द्वारा जो कोण बनाया जाता है वो कोण होता है आधा डिग्री का। कितने डिग्री का? आधा डिग्री का। इसके बाद में अगली बात अपने को क्या याद रखनी है? अगली बात ये याद रखनी है दोस्तों कि मिनट वाली जो सुई है, मिनट वाली सुई एक मिनट में कितना डिग्री चलती है दोस्तों? छह डिग्री चलती है। कितना डिग्री चलती है? छह डिग्री। और तो बताओ छह डिग्री चला जाता है मिनट वाली सुई द्वारा एक मिनट में। अब यहां बात करते हैं कि क्वेश्चन कैसे आएगा, किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या-क्या क्वेश्चन हो सकते हैं, उनके बारे में बात करते हैं। I think यहां तक का जो बेसिक था वो बेसिक आपका क्लियर होगा, जो बेसिक मैंने पूरा कंप्लीट करवाया है। साथ साथ आप वीडियो को फ्यूज करके साथ साथ आप नोटबुक में नोट करते जाइएगा, इसको रिपीट करके दो तीन बार देखने से ही सारा चीजें क्लियर हो जाएंगी। अगली चीजें देखिए उसी बेसिक कॉन्सेप्ट पर आधारित हैं। तो क्वेश्चन में की ओर लेकर चलता हूं मैं आपको टाइप की ओर। अब अपन इसमें टाइप फर्स्ट का अध्ययन करने वाले, और टाइप फर्स्ट है दोस्तों समय दिया जाएगा। ध्यान से देखनी है, देखो टाइप क्या है, समय दिया जाएगा, कोण पूछा जाएगा। समय दिया जाएगा और कोण आपसे पूछा जाएगा। टाइम अगला देगा और कोण आपसे पूछा जाएगा। तो टाइप फर्स्ट में देखिएगा कि समय दिया जाएगा और कोण पूछा जाएगा। तो समय दिया जाता है, कोण पूछता है, कैसी कैसी स्थितियाँ अपने सामने आती है, किस किस को कोण बताना है, एच का बताना है, एम का बताना है, अंतराल बताना है, एस टू एम बताना है, एम टू एच बताना है। इन सभी चीजों के बारे में सारा का सारा कॉन्सेप्ट अपन क्लियर करने वाले हैं दोस्तों। तो देखिए क्वेश्चन कैसे आने वाला है। माना कि मैंने आपके सामने क्वेश्चन लिखा, सबसे पहले बेसिकली बात करता हूं। मैंने आपके सामने क्वेश्चन ये लिखा, आठ बजकर बीस मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य कितने डिग्री का अंतराल होगा। क्वेश्चन देख पा रहे हैं आप, आठ बजकर बीस मिनट पर, आठ बजकर बीस मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य कितने डिग्री का अंतराल होगा। आठ बजकर बीस मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य कितने डिग्री का अंतराल होगा। अब आठ बीस पर दोनों सुइयों के मध्य अंतराल बताना है, तो अंतराल बताने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले चीजें ये ध्यान रखनी है, नोटिस क्या करनी है, हमसे जो पूछा गया है ना, क्या पूछा गया है, अंतराल पूछा गया है। क्या पूछा गया है, अंतराल। क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिएगा। क्वेश्चन को ध्यान से देखने के साथ साथ इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है ना, वो बेसिक कॉन्सेप्ट आपको कंप्लीट करना है। बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्या करना है, कंप्लीट करना है पहले से। अब देखिएगा इसमें किस तरीके से अपना आंसर देते हैं। समय था अपना आठ बज के बीस मिनट। घड़ी की ओर लेके चलते हैं, बनानी नहीं है घड़ी अपने को, समझने के लिए पूरा कॉन्सेप्ट। और पूरा कॉन्सेप्ट कैसे समझोगे आप, इस तरीके से। ये अपनी Clock, और Clock ये तो समय आठ बज के बीस मिनट पर कहने का मतलब ये जो है कौन सी सुई है, मिनट वाली सुई। चार का मतलब इस पर कौन सी सुई है, मिनट वाली सुई। आठ बजकर बीस मिनट बताओ, ये घंटे वाली सुई आठ से आगे निकलेगी नहीं निकलेगी, कहां से आगे निकलेगी, आठ से आगे। तो आपने कहा यार आठ से आगे, ये जो है लगभग लगभग आप ये कह सकते हैं, इसको थोड़ा सा आगे अपन बना सकते हैं, यानी ये कर दीजिए आठ से आगे। और जैसा कि आपने कहा, क्या आठ बीस पर ऐसी स्थिति बनी होती है कि नहीं होती? ये है हॉर्स हैंड, ये कौन सी हैंड है? मिनट हैंड, यानी ये घंटे वाली सुई, ये कौन सी है? मिनट वाली सुई। अब दोस्तों चलो स्थिति तो आपने बना ली, लेकिन वहां एग्जाम में है ना अपने को चांदे की सुविधा नहीं मिलेगी कि चांदे से अपन कोण नापना है। जो बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर था ना उसी के आधार पे बताना होगा। कैसे? ये जो यहां देखिएगा आपका ये समय है, ये हमेशा किसको रिप्रेजेंट करता है? एच को, कि घंटे को रिप्रेजेंट करता है। कितने घंटे बताओ? आठ। और ये जो बीस है ये किसे रिप्रेजेंट करता है? मिनट को। ये किसे रिप्रेजेंट करता है? मिनट को। ये एच को रिप्रेजेंट करता है, ये किसको रिप्रेजेंट करता है? मिनट को। इसकी जो विशेषताएं है ना, ये विशेषताएं हमें मालूम है। क्या मालूम है? बारह घंटे में ये सुई कितना चलती है? तीन सौ साठ। ओके, एक घंटे में ये चलती है कितना डिग्री? तीस डिग्री। और एक मिनट में ये चलती है दोस्तों कितना डिग्री? आधा डिग्री। कितना डिग्री? आधा डिग्री। उसकी विशेषताएं भी हमें मालूम है। क्या विशेषता है? मिनट वाली सुई एक घंटे में तो चलती है तीन सौ साठ, यानी साठ मिनट में तीन सौ साठ, और एक मिनट में चलती है कितना डिग्री? छह डिग्री। एक मिनट में कितना डिग्री? छह डिग्री। एक तो ये याद रखना आपको, ठीक है। एक आपको ये चीजें याद रखनी है, एक आपको ये चीज याद रखनी है। ये तीनों बातें बस याद रखनी है कि घंटे वाली एक घंटे में कितना? तीस, एक मिनट में कितना? आधा डिग्री, और मिनट वाली एक मिनट में कितना डिग्री? छह डिग्री। ये तीनों बातें आपको ध्यान में रखनी है। इनका क्या यूजेज होगा वो भी देख लीजिएगा। बताओ ये प्रेजेंट कर रहा है एच को, यानी कितने घंटे अपने पास बताओ? आठ घंटे है ना। कितने घंटे हैं? आठ। अब एक चीज बताइए, सिंपल सी बात मेरे को, ये घंटे वाली बताओ एक घंटे में क्या बताओ तीस डिग्री चलती है कि नहीं चलती? एक घंटे में कितना चलती है? तीस। और यहां कितने घंटे हैं? आठ घंटे। अगर एक घंटे में तीस चलती है तो आठ घंटे का पता करना है तो आठ को तीस से मल्टीप्लाई करोगे कि नहीं करोगे? सिंपल सी बात है यार। एक घंटे में ये तीस चल रही है, यहां आठ घंटे के बारे में आपसे पूछ रहा है, तो एक में तीस चल रही है, आठ का बताना है तो तीस से मल्टीप्लाई होगा कि नहीं होगा? तो जैसे इस आठ को तीस से मल्टीप्लाई करेंगे, आठ तीस चौबीस, क्या बताओ एच का जो मान आ रहा है बताओ दो सौ चालीस आ रहा है फिलहाल तक आठ बजे तक। ये जो दो सौ चालीस मान है ये कितने बजे तक है? आठ बजे तक है। फिक्स कितने बजे तक? आठ बजे तक। लेकिन जैसा कि आप आगे देख रहे हो, हमें बताओ कितने मिनटें और दे रखी हैं? बीस मिनटें।
क्या बताओ एक मिनट में इसके द्वारा कुछ मूवमेंट होती है क्या, क्या थोड़ा बहुत चलता है क्या ये? तो देखिए आप साफ साफ कह सकते हैं घंटे वाली सुई जो है वो एक मिनट में कितना चलती है, आधा डिग्री चलती है। कितना चलती है? आधा डिग्री चलती है फाइनली यार। अब बताओ एक मिनट में आधा चलती है तो 20 मिनट में बताओ ये कितना डिग्री और चलेगी, 10 डिग्री। क्या मैं कह सकता हूं जितने भी मिनट हैं उनका क्या करना होगा, हाफ करना होगा। क्या करना होगा? हाफ, यानी आधा करना है। क्यों करना है? एक घंटे में तो ये 30 चलती है, लेकिन एक मिनट में कितना चलती है, आधा चलती है। तो 20 का आधा कितना होगा, 10। तो कुल मिलाकर इसकी टोटल वैल्यू बताओ कितने डिग्री है, 250 डिग्री। या मैं ये कह सकता हूं फिलहाल ये जो है ये जहां स्थित है इसका जो मान है वो मान दोस्तों कितने डिग्री है, 250 डिग्री। कितना डिग्री है दोस्तों, 250 डिग्री डिग्री के कोण पर स्थित है। क्लियर है? अब चलिए बात करते हैं इस मिनट वाली सुई की। ये बताओ 20 किसको प्रेजेंट कर रहा है, मिनट को। हमारे पास मिनट की स्थिति क्या है, एक घंटे में तो 360 और एक मिनट में कितना, 6। एक मिनट में कितना, 6। अब यार एक मिनट में 6 चलती है, मिनटें हमारे पास बताओ टोटल 20 है कि नहीं है? तो मैं कहूंगा जितने भी मिनटें उनको किससे गुणा, 6 से। किसी प्रकार का कोई ट्रिक नहीं है, सीधी सारा कॉन्सेप्ट आपके सामने है। एक बताओ जितने मिनट है किससे गुणा, 6 से। 20 गुणा 6 बताओ क्या आपके द्वारा 120 लिखा जाना है, क्या लिखा जाना है, 120। अब क्वेश्चन जो मैंने पूछा था आपको अंतराल वाला क्वेश्चन पहले पूछा गया था, ये बताने से पहले दोस्तों क्या करना है, हमें इससे पहले दो क्वेश्चन और पूछ सकता है। वो दो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आपके सामने ऐसा आ सकता है कि आठ बज के बीस मिनट पर, आठ बजकर बीस मिनट पर, कितने बजकर, आठ बजकर बीस मिनट पर घड़ी में घंटे की सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। आठ बजकर बीस मिनट पर घड़ी में घंटे की सुई द्वारा अंतरित कोण होगा। मैंने केवल एच का मान पूछा है, किसका, एच का। तो आपका फाइनली आंसर होगा 250 डिग्री, क्योंकि एच का मान 250 है। अगर मैं आपसे ऐसा पूछता हूं कि आठ बजकर बीस मिनट पर, आठ बजकर बीस मिनट पर घड़ी में मिनट की सुई द्वारा अंतरित कोण होगा, तो मिनट की सुई द्वारा जो अंतरित कोण होगा बताओ कितने डिग्री होगा, 120 डिग्री। कितने डिग्री, 120 डिग्री। मैं इसके बारे में फाइनली बोल रहा हूं कि मिनट की सुई कितने डिग्री चलने वाली है, 120 डिग्री चलने वाली है। कितना डिग्री, 120 डिग्री। तो मिनट की सुई द्वारा जो अंतरित कोण लिखा जाएगा दोस्तों, वो अंतरित कोण कितना डिग्री लिखोगे, 120 डिग्री का। कितने डिग्री का, 120 डिग्री का। दूसरी बात, अगर हमसे अंतराल पूछे कि आठ बज के बीस मिनट पर दोनों सुइयों के मध्य अंतराल कितना होगा, तो अंतराल का मतलब दोस्तों बताओ यहां से लेकर यहां तक ये होता है कि नहीं होता? क्या मैं ये कहूं इस बड़े में से छोटा माइनस कर लें, बड़े में से क्या माइनस कर लें, छोटा, या 250 में से 120 माइनस कर दें, बताओ ये अंतराल आपके सामने आना है कि नहीं आना। तो 250 में से जैसे 120 माइनस किया है, बताओ इसका मान बताओ 130 डिग्री हुआ कि नहीं हुआ। तो मैं कहूंगा कि अंतराल जो है दोस्तों वो अंतराल हमारे सामने कितना है, 130 डिग्री का। कितने डिग्री का, 130 डिग्री का।
अब दोस्तों 130 डिग्री का क्या है, अंतराल है, और हमारे सामने ये जो क्वेश्चन पूछा गया था इसका आंसर देंगे आप 130 डिग्री। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, आपको पूरा डायग्राम वायग्राम नहीं बनाना है, ये डायग्राम पूरा अपने कॉन्सेप्ट पूरा समझने के लिए था। हमें सिंपल सी बात क्या याद रखनी है, इसको किससे गुणा करना है, 30 से। आप समझ चुके हो घंटे में 30 डिग्री का। मिनटों का क्या करना है, आधा। क्यों करना है, घंटे वाली सुई एक घंटे में 30 का, जबकि एक मिनट में आधा डिग्री का, इसलिए क्या करेंगे आप, आधा करेंगे इसका। फिर देखो मिनटों को किससे गुणा करना है, छह से गुणा करना है, क्योंकि मिनट वाली एक मिनट में कितना चलती है, छह चलती है। इतना ही कॉन्सेप्ट क्लियर करना है अपने को। तो सीधा सिंपल सा आंसर दो ना, तो सिंपल सा आंसर कैसे, आठ बीस है, लगाओ तीस से गुणा करो मिनटों का आधा, फिर लगाओ मिनटों को छह से गुणा। बस इतना ही काम करना है, इतना ही काम करना है, इतना ही काम करना है। तीस से गुणा, मिनटों का आधा, फिर मिनटों को लगाओ छह से गुणा। अब बताओ आठ तीस चौबीस, क्या बताओ यहाँ 240 लिखूं क्या, लेकिन 240 परफेक्ट आंसर नहीं है, क्योंकि आठ बजे तक बजे तक ही 240 है, आगे आठ बीस दे रखा है। तो क्या करेंगे, मिनटों का आधा लगाइए, मिनटों का आधा बीस का आधा कितना, दस, प्लस कर दें आप, क्या बताओ 250 डिग्री, यहाँ जो आया अपना ये कितना बन के आया अपने पास 250 डिग्री का। ये लगाओ छह से गुणा छह दूनी बारह, क्या आया 120 डिग्री का। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, पहला क्वेश्चन ये पूछने से पहले कि आठ बज के बीस मिनट पर एच का मान, किसका मान, एच का मान, तो एच का मान का जो आपका आंसर होगा वो आंसर होने वाला है 250। अगर मैं क्वेश्चन पूछूं कि आठ बजकर बीस मिनट पर एम का मान, किसका मान, एम का मान, तो कितना होने वाला है 120, कि आठ बीस पर एच का मान है 250। अगर मान लीजिए एम का मान पूछूं मैं तो एम का मान कितना है 120, ये है 250, कितना है 250, ये कितना है 120, कितना है 120, कितना है 120। इसके अलावा जैसे बात करें अपन, इसके अलावा क्या करें, बात करें अपन कि अंतराल कितना होगा, तो अंतराल का मतलब दोस्तों बड़े में से क्या माइनस करना है, छोटा करना होगा। तो 240 250 में से 120 माइनस करोगे, बताओ अंतराल क्या 130 डिग्री आएगा। जो अंतराल आएगा वो अंतराल दोस्तों आपके द्वारा कितना लिखा जाएगा 130 डिग्री, और अपना फाइनल जो आंसर आएगा कितना होगा 130 डिग्री। I hope आप पूरा कॉन्सेप्ट समझे होंगे, और पूरा कॉन्सेप्ट अगर पूरा बेसिक समझ में आएगा तो मैं कहता हूं निश्चित तरीके से चाहे एम का पूछे, चाहे एच का पूछे, चाहे अंतराल पूछे, चाहे एस टू एम पूछे, चाहे एम टू एच पूछे, हम सभी क्वेश्चनों के जवाब देने वाले हैं। तो देखिए कॉन्सेप्ट में क्या समझना था, जितने भी घंटे उनको किससे गुणा करेंगे 30 से, फिर मिनटों का आधा, फिर मिनटें किससे गुणा होंगी छह से, किससे गुणा होंगी छह से, बस इतना ही कार्य अपने को करना है। तो चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर अपन। क्वेश्चन मान लीजिए आपके सामने था ग्यारह बजकर तीस मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य, दोनों सुइयों के मध्य कितने डिग्री का कोण बनेगा? मैंने पूछा है ग्यारह बज के तीस मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य कितने डिग्री का कोण बनेगा। ये आपसे क्या पूछा है? अंतराल पूछा है। क्या पूछा है? अंतराल। चलो दोस्तों इसको बताते हैं अंतराल को अपन, तो बताएंगे तो क्या करें, कितना समय आ रहा है? ग्यारह तीस। कितना आ रहा है? ग्यारह तीस, ग्यारह तीस। क्या करना था सबसे पहले? एच जो गुणा होगा किससे गुणा होगा? तीस से। ग्यारह को जैसे तीस से गुणा करोगे बताओ तीन सौ तीस आ रहा है कि नहीं आ रहा? लेकिन तीन सौ तीस डिग्री का कोण केवल ग्यारह बजे तक। आगे तीस मिनट है, एक मिनट में आधा चलता है, तो तीस मिनट का आधा करोगे कितना आएगा? पंद्रह। वो पंद्रह इसी में प्लस करना है तो थ्री फोर फाइव। ये किससे गुणा होने वाला है? छह से। यहां कितना आएगा? एक सौ अस्सी। अगर दोस्तों क्वेश्चन आपके सामने एच का पूछा है, किसका पूछा है? एच का, कि घड़ी की दोनों सुइयों के मध्य या ग्यारह बज के तीस मिनट पर घंटे की सुई द्वारा अंतरित कोण, तो घंटे की सुई द्वारा अंतरित कोण होगा कितने डिग्री होगा? तीन सौ पैंतालीस। कितने डिग्री? तीन सौ पैंतालीस। अगर ग्यारह तीस पर एम का मान पूछा है, किसका मान पूछा है? एम का, कितना डिग्री होगा? एक सौ अस्सी डिग्री। और अगर अंतराल की बात करें, किसकी बात करें? अंतराल की, तो अगर आपसे अंतराल या दोनों के मध्य कितने डिग्री का कोण बनेगा, आप करने वाले हैं तीन सौ पैंतालीस माइनस एक सौ अस्सी, कितना आएगा? एक सौ पैंसठ। कितना आ जाएगा? एक सौ पैंसठ। दोस्तों आपके द्वारा कितना लिखा जाएगा? एक सौ पैंसठ लिखा जाएगा। तो अंतराल जो होगा दोस्तों वो कितना होगा? एक सौ पैंसठ। अब पूरी लैंग्वेज लिखे बगैर अपन तीन चार क्वेश्चन सीधा अंतराल को मेंशन करते हुए कर लेते हैं। लैंग्वेज ये आने वाले, दोनों के मध्य कितने कोण बनेगा, दोनों सुइयों के मध्य कितना अंतराल होगा, तो पूरी लैंग्वेज ने लिखे अपना समय जाया न करके सीधा समय समय लिख लेते हैं और समय लिखकर सीधा सीधा आंसर दे देते हैं दोस्तों। तो चलो देखिएगा, मान लीजिए आपको समय है चार चालीस, चार चालीस, और अपन चार चालीस पर तीनों क्वेश्चन बता देते हैं। एच का मान बता देते हैं, एम का मान बता देते हैं, अंतराल बता देते हैं। एच का मान, एम का मान और अंतराल, ठीक है। तो देखो समय चार चालीस है, चार किसको इंडिकेट कर रहा है? एच को। चालीस किसे इंडिकेट कर रहा है? एम को। हमें पता है एच की सुई के बारे में सब कुछ, एक घंटे में तीस कार, एक मिनट में आधा, और मिनट वाले एक मिनट में कितना? छह। बस यही काम करना है। तो क्या करें यार, यहां से सीधी सी बात है, क्या करें, मल्टीप्लाई करना है। किससे मल्टीप्लाई करना है? तीस से। चार तीन बारह, बताओ एक सौ बीस डिग्री आया।
40 का आधा करना है, 40 का आधा करना है। 40 का आधा बताओ 20 होगा कि इसका मान बताओ 140 डिग्री हुआ कि नहीं हुआ? कितने डिग्री हुआ? 140 डिग्री। ये 40 किससे गुणा? 6 से। बताओ छह चौके चौबीस। क्या इसका मान बताओ 240 डिग्री हुआ क्या? इसका मान कितने डिग्री हुआ? 240। ये 140 है, ये कितना है? 240। यहाँ 140 लिखा है, यहाँ 240 लिखा है। एच का मान बेशक 140 है, एम का मान बेशक 240 है। अगर हमें अंतराल बताना है, क्या बताना है? अंतराल बताना है। तो दोस्तों अंतराल बताने के लिए बड़े में से छोटा माइनस करना होगा। बड़े में से क्या करना होगा? छोटा। अगर बड़े में से छोटा माइनस करते हैं ना, तो 240 में से 140 माइनस करेंगे तो जो अंतर होगा दोस्तों, वो अंतराल इस समय दोनों सुइयों के मध्य जो अंतर होगा वो अंतर कितने डिग्री का होने वाला है? 100 डिग्री का होने वाला है। कितने डिग्री का? 100। तो हमारा जो आंसर लिखा जाएगा ना, वो आंसर अंतराल दोस्तों कितने डिग्री है? 100 डिग्री। कितने डिग्री है? 100 डिग्री। ऐसे अपन बता सकते हैं। चलते हैं ऐसे दो क्वेश्चनों के बारे में और बात करते हैं अपन। मान लीजिए क्वेश्चन अपने को ये दिया गया है, माना क्वेश्चन आपसे दे दे बारह बीस। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना दोस्तों, बारह बज के बीस मिनट, बारह बज के बीस मिनट। मैं कह रहा हूं कई लोगों की गलतियां होंगी अंतराल में बारह बीस में। सबसे पहले विदित है अपने को बारह एच को इंडिकेट कर रहा है, बीस है जो एम को इंडिकेट कर रहा है। सिंपल सी बात है ना, जो भी बारह है उसको मल्टीप्लाई किससे करना है अपने को? तीस से करना है। बीस का आधा करना है और बीस किससे गुणा होना है? छह से गुणा होना है दोस्तों। तो देखिए सबसे पहले क्या करें यार, बारह को तीस से गुणा करें, बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ, बीस का आधा दस, तीन सौ सत्तर नहीं लिखना, गलती नहीं करनी है, तीन सौ सत्तर नहीं लिखना है। मैंने शुरू में लिखा था तीन सौ साठ का मतलब जीरो। दोस्तों तीन सौ साठ का मतलब यहां कोण जीरो डिग्री का है। कितने डिग्री का? जीरो। गलती से तीन सौ सत्तर नहीं लिखा जाएगा, लिखोगे गलत होगा, क्योंकि बीस का आधा करोगे कितना आएगा? दस आएगा। यहां जो भी इस एच का पूरा का पूरा मान है दोस्तों, वो एच का मान केवल भी केवल दस डिग्री, ओनली फॉर ओनली कितने डिग्री है? दस डिग्री। एच का मान है जो ओनली फॉर ओनली कितना है? दस डिग्री है दोस्तों, ध्यान रखना। कहीं तीन सौ सत्तर बिल्कुल भी मेंशन नहीं करना है, केवल कितना डिग्री है? दस डिग्री है। अगली बात, बीस किससे गुणा होगा दोस्तों? छह से, छह दूनी बारह, बताइए एक सौ बीस डिग्री। कितने डिग्री? एक सौ बीस डिग्री। तो बताओ यार, एच का मान तो दस है, एम का मान एक सौ बीस है, अंतराल बताना है ना, क्या बताना है? अंतराल। तो अंतराल बताने के लिए बड़े में से छोटा कम करना है, बड़ा एक सौ बीस है, छोटा दस है। अगर एक सौ बीस में से दस कम करोगे बताओ क्या लिखा जाएगा? एक सौ दस डिग्री। कितना डिग्री? एक सौ दस डिग्री। कितना डिग्री होगा? एक सौ दस डिग्री। तो इस समय जो अंतराल है ना यार दोस्तों, तो अंतराल दोनों सुइयों के मध्य जो आ रहा है वो कितने डिग्री का आ रहा है? एक सौ दस डिग्री का आ रहा है। आप आसानी से कह सकते हैं दोनों सुइयों के मध्य जो अंतराल लिखा जाएगा वो अंतराल कितने डिग्री का होने वाला है? एक सौ दस डिग्री का होने वाला है। चलें आगे दोस्तों, अगले जैसे मान लीजिए क्वेश्चन आ गया अपने सामने कि हमें दस दस का बताओ, दस से दस का, कि दस बजकर दस मिनट पर एच का मान तो कितना होता है, एम का मान कितना होता है, अंतराल कितना होता है। और दोस्तों अंतराल तक याद कर लिया ना तो आगे एस टू और एम टू एच में सबसे बड़ी गलती होती है ना, सबसे बड़ी गलतफहमी, उस गलतफहमी का शिकार अपन एक परसेंट भी नहीं होंगे। और अंतराल आसानी से ज्ञात कर ही रहो, सारा कॉन्सेप्ट पता है आपको, जितने भी एच है तीस से गुणा हो रहे हैं, एम एक बार आधा और एक बार किससे गुणा, छह से गुणा, सारा कॉन्सेप्ट ही पता है, ट्रिक नहीं है यार। घंटे वाली सुई एक घंटे में तीस डिग्री चलती है, एक मिनट में आधा चलती है, और मिनट वाली एक मिनट में कितना, छह, इसीलिए तो गुणा कर रहे हैं ना। चलो देखिएगा, सबसे पहले दस किससे गुणा हो रहा है, तीस से, किससे गुणा हो रहा है, तीस से। तो जैसे तीस से गुणा किया, बताओ इसका मान कितना हुआ, तीन सौ। लेकिन ध्यान रहिए तीन सौ डिग्री आया ना, ये दस बजे तक का ही है। कितने बजे तक का, दस बजे तक का। फिर मिनटों का आधा, दस का आधा कितना लिखेंगे अपन, पांच लिखेंगे। तो बताए इसमें पांच अगर आप ऐड कर रहे हो तो टोटल इसकी जो वैल्यू आ रही है ना, पांच ऐड कर रहे हैं तो टोटल वैल्यू इसकी जो हो रही है वो हो रही है तीन सौ पांच डिग्री। बताओ कितना डिग्री, तीन सौ पांच डिग्री। फिर बताओ मिनटें किससे गुणा होंगी, छह से, छह गुणा दस, छह गुणा दस बराबर इसकी वैल्यू जो होगी बताओ कितनी होगी, साठ डिग्री। कितने डिग्री, साठ। अगर जैसे मान लीजिएगा हमें अंतराल बताना है तो तीन सौ पांच में से साठ माइनस करना होगा, तो कितना आएगा, टू फोर फाइव, दो सौ पैंतालीस। कितना आएगा, दो सौ पैंतालीस। आपके द्वारा जो लिखा जाएगा ना वो आंसर लिखा जाएगा दो सौ पैंतालीस। तो मैं कह सकता हूं कि जो अंतराल है दोस्तों वो अंतराल कितने डिग्री का है, दो सौ पैंतालीस डिग्री का। कितने डिग्री का, दो सौ पैंतालीस डिग्री का अंतराल है। I thought अंतराल तक सारी बातें आप समझ गए होंगे। अगर अंतराल तक आप समझ गए ना तो मैं कह सकता हूं आने वाले कॉन्सेप्ट जो है, जिसमें कई बार आपको एस टू एम पूछता है, कई बार एम टू एच पूछता है, उसके बारे में किसी प्रकार की आपको कोई शंका, किसी प्रकार का कोई द्वेष नहीं होगा, आप आसानी से सभी क्वेश्चनों का आंसर दे पाएंगे दोस्तों। तो चलते हैं इसी की अगली ओर इसको आगे बढ़ाते हैं, आगे इसका कॉन्सेप्ट अपन लेकर चलते हैं। तो कैसा क्वेश्चन आ सकता है, क्या क्वेश्चनों में बदलाव होगा। यहां तक अपन ने एच का मान ज्ञात किया, एम का मान ज्ञात किया और अंतराल तक ज्ञात किया। बताओ अंतराल दो सौ पैंतालीस तक, यहां तक सारा कॉन्सेप्ट क्लियर किया। अब चलते हैं आगे कॉन्सेप्ट की ओर। क्वेश्चन कैसे पूछेगा, मान लीजिए मैंने आपके सामने एक समय रखा है और समय ये रखा है चार बज के तीस मिनट, चार बज के तीस मिनट, और चार बज के तीस मिनट देकर आपसे दो क्वेश्चन पूछ सकते हैं। पहला क्वेश्चन, घंटे व मिनट की सुई के मध्य यह पूछ सकता है मिनट से घंटे की सुई, मिनट से घंटे की सुई के मध्य कोण। तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्थिति देख लें यार, चार चार तीस पर कैसी स्थिति होती है घड़ी की, क्यों अलग पूछ रहा है ना, घंटे से मिनट और मिनट से घंटे, आसानी से बता देंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है इसमें। अंतराल सीख गए, सब कुछ सीख गया, सब कुछ सीख गया। ये वहां से छह पर विराजमान होंगे मिनट वाले वहां से, और ये चलेंगे भाई साहब चार से आगे, ये जो चलेंगे ये चलकर पहुंच जाएंगे चार से आगे, यानी चार और पांच के मिड में, चार और पांच के मिड में। ये जो है ये एच है, इसके बारे में आप अच्छी से जानते हैं, ये क्या है, एम, एच और एम। ओके, चीज चल रहा है। अब देखो सबसे पहले क्या करेंगे, क्वेश्चन पूछा है, लेकिन इन क्वेश्चन तक जाने के लिए मान तो हमें पता होना चाहिए, मान तो ज्ञात करना ही करना है। मान ज्ञात करने के लिए क्या करोगे, देखिएगा कितना समय बताओ, चार, कितना है चार, ये जो चार गुणा होगा बताओ किससे गुणा होगा, तीस से, चार तीन बारह एक सौ बीस, लेकिन एक सौ बीस का कोण चार बजे तक है, तीस का आधा करना है, तो बताओ इसको तीस से मल्टीप्लाई करना है, इसका एक बार हाफ करना है, एक बार मल्टीप्लाई छह से करना है, तीन काम करते हैं। मल्टीप्लाई कर देंगे चार तीन बारह, बताओ एक सौ बीस आया, तीस का आधा किया पंद्रह आपका टोटल बताइए, जो टोटल वैल्यू हुई बताओ कितनी हुई, दो सौ सॉरी एक सौ पैंतीस, टोटल जो वैल्यू एक सौ बीस प्लस पंद्रह एक सौ पैंतीस डिग्री। मैं कह सकता हूं एच का मान है जो है क्या है एक सौ पैंतीस डिग्री। ठीक है दोस्तों, चलो यार एम के बारे में बात करते हैं। ये छह से गुणा होगा छह तीन अठारह, इसका जो मान है एक सौ अस्सी डिग्री का। आपने कहा यार ये एक सौ अस्सी का, ठीक है एक सौ अस्सी का। आप बोलोगे सर ये तो पहले ही करते आ रहे हैं ना हम, इसमें नया क्या है बताओ ना, ये तो पहले ही करते आ रहे हैं। देखो नया क्या चीज है, पहले अंतराल तक तो पूरा करें ना। क्या बताओ ये दोनों के बीच में गैप होगा कि नहीं होगा? अगर एक सौ अस्सी में से एक सौ पैंतीस माइनस करूं तो बताओ ये गैप कितने डिग्री का है फिलहाल, पैंतालीस डिग्री। और मैं ये कह सकता हूं अंतराल कितने डिग्री का है, पैंतालीस डिग्री का। लेकिन ये तो भगवान कुछ और ही पूछ रहा है, पहली चीज पूछी इसने घंटे व मिनट, या मैं कह सकता हूं घंटे से मिनट, वह भी दे सकता है, से दे सकता है कि सुई के मध्य, यानी ये क्या पूछना चाह रहा है कि आपको घंटे से मिनट बताना है। दो कोण बनता है, एस टू एम भी बनता है, एम टू एच भी बनता है। देखो एस टू एम, ये तो बताओ एस से लेकर एम तक बन रहा है, और ये जो एंगल बनेगा इधर वाला, ये बताओ एम टू एच होगा कि नहीं होगा? दो कोण बनते हैं ना, इसने दोनों प्रॉपर पूछ लिए यार आपने से, तो दोनों प्रॉपर पूछ लिए ना, तो कैसे बताओगे? सुनिए मेरी बात, दोनों प्रॉपर एंगल बताने का मतलब सिंपल सी बात है। पहला पूछा है घंटे से मिनट बताइए कि यार घंटे से मिनट, क्या यार ये घंटे वाली सुई है यार, क्या पीछे जा सकते हैं? ना, पीछे जाने की इजाजत नहीं है, ये तो एंटी क्लॉकवाइज है, घड़ी कभी एंटी क्लॉकवाइज नहीं चलती हो तो क्लॉकवाइज चलेगी। तो यार मैं से यहां से लेकर यहां तक जाना पड़ेगा बेचारे को, तो यहां से यहां तक जाओगे तो कितने डिग्री का एंगल बना? 45 का। और मैंने इसके सामने जो आंसर लिखा ना, वो आंसर लिखा आनन फानन में 45। जिज्ञासाएं आपके मन में चल रही है कि सर वहां भी 45 है, यहां भी 45, काम हो गया बनता है या कुछ अलग आएगा? ये अंतराल ही तो सब कुछ देगा, दिक्कत क्या है? तभी तो बता रहा हूं कि अंतराल सीख जाओ सब कुछ आ जाएगा। फिर पूछा मैंने मिनट से घंटे की सुई के मध्य, देखिएगा बार पूरा कॉन्सेप्ट, मिनट से घंटे की सुई के मध्य, क्या ये मिनट वाली है, यहां से घंटे वाली सुई में जाना है, क्या वापस रिटर्न जा सकते हैं? क्या नहीं जा सकते ना, आपको यहां से चलकर यहां तक जाना पड़ेगा। और ये पूरा का पूरा जो सर्किल होता है कितने डिग्री का होता है? 360 डिग्री का। अरे यार इतना क्यों दौड़ धूप कर रहे हो यार? 360 में से अगर ये 45 माइनस कर दें तो ये कोण आना है कि नहीं आना? तो ये जो कोण आएगा कितना आएगा? 315 डिग्री का। कितना? 315 डिग्री का, क्योंकि पूरा एंगल है ना, पूरी घड़ी, ये पूरी घड़ी 360 की है और इसमें से आपने 45 माइनस किया है, कितना माइनस किया है? 45। तो ये जो मान आएगा बताओ 315 डिग्री का आएगा कि नहीं आएगा? तो दूसरे क्वेश्चन का जो आंसर लिखूं मैं, आंसर लिखूंगा 315 डिग्री। कितने डिग्री दोस्तों? 315 डिग्री। अब आपके मन में जिज्ञासा क्या है, एक सवाल है, सर अंतराल 45, कोण भी 45, तो क्या क्या कहेंगे आप इसके बारे में? आप ये कहेंगे अंतराल, अंतर तो होता ही होता है, अंतर के साथ साथ एक कोण का भी प्रतिनिधित्व करता है। या तो वो कोण एच टू एम होगा या वो कोण एम टू एच होगा। लेकिन इसका पता कैसे चले? इसका पता ऐसे चलेगा, अंतराल हमेशा कमजोर पक्ष का साथ देता है। कमजोर का मतलब दोस्तों वो सुई पीछे रही कि नहीं रही, और पीछे रहते तो बताओ उसको आगे गति करनी है, कहां गति करनी है यार? आगे गति करनी है, क्लॉकवाइज चलना है। तो बताओ अंतराल हमेशा किसका साथ देता है? कमजोर का, जिसके पास कम है। अब देखो पूरा कॉन्सेप्ट को कैसे समझाऊंगा, ये तो पूरा डायग्राम से समझा दिया मैंने, इसे चार तीस को कैसे समझाता हूं ध्यान रख लीजिएगा। जिसके पास मान कम है उसका अंतराल साथ देता है। अगर एच के पास कम है ना तो आप लिखने वाले हैं एच टू एम, क्योंकि ऑप्शन में दोनों में से एक पूछेगा और ऑप्शन दोनों रखेगा।
पैंतालीस आ जाएगा। अचेतन मन कहेगा ना ना यार 360 तो नहीं लाए, 315 ऑप्शन में फिर रहेगा, फिर खुद कंफ्यूज हो जाओगे, पैंतालीस एक तीन सौ पंद्रह, पैंतालीस तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह, पैंतालीस, खुद के खुद ही कंफ्यूज हो जाने। तो खुद की कंफ्यूजन नहीं रखनी है अपने को। इसको दूर करने के लिए क्या करेंगे, अंतराल आपकी हर मदद, हर जगह मदद करेगा उस कंफ्यूजन से बचाने के लिए, और अंतराल हमेशा कमजोर का साथ देगा। समझ पा रहे दोस्तों, कमजोर का मतलब पीछे, पीछे रहना तो उसको आगे तो रन करना है ना, तो अंतराल हमेशा किसका साथ देगा, कमजोर पक्ष का साथ देगा। गांठ, एक चीज सीधी सी बात है, ये चीज पल्ले बांध लीजिए आप, ये चीज गांठ बांध लीजिए, अंतराल हमेशा कमजोर का साथ देगा। एच के पास कम है तो आप लिखने वाले हैं इस अंतराल के सामने बेशक लिख देना एच टू एम, और अगर एम के पास कम है तो आप बेशक लिख देना एम टू एच। क्या लिख देना, एम टू एच। ठीक है, यही बातें अपने को ध्यान में रखनी है। ओके, अब चलते हैं देखो आगे इस पे। हर जगह ये पूरा डायग्राम वायग्राम कुछ नहीं बनाना, कुछ भी नहीं बनाना, मैं सीधे सीधे आंसर देना है। तो सीधे सीधे आंसर कैसे, मान लीजिए हमारे पास समय है पांच बज के पचास मिनट, पांच बज के पचास मिनट। दोस्तों मैं दोनों क्वेश्चन साथ लिए चलता हूं, सिंपल सी बात है, वहां एस टू एम पूछेगा, एम टू पूछेगा, जो भी पूछे दोनों क्वेश्चन साथ लिए चलता हूं, जितना बता सके उतना आप बता दीजिएगा। क्या करना है यार, कुछ नहीं करना। पहले क्वेश्चन की बात करूं मैं, दूसरे क्वेश्चन की बात करें, पांच पचास है, ये पांच जो गुणा होने वाला है बताओ किससे गुणा, तीस से, मिनटों का आधा, और मिनटे किससे गुणा, छह से। फर्स्ट ऑफ ऑल ये कार्य तो करना पड़ेगा, क्वेश्चन बाद में जाएंगे, भाड़ में जाएंगे क्वेश्चन बाद में देखेंगे क्या पूछ रहा है, एच पूछ रहा है, एम पूछ रहा है, अंतराल पूछ रहा है, एस टू एम पूछ रहा है, एम टू एच पूछ रहा है, वो बाद की बात है, पहले पूरा मान तो ज्ञात कर लें आप। तो देखिए मान ज्ञात करने के लिए क्या, इस पांच को तीस से गुणा करें, पांच तीन पंद्रह, बताओ एक सौ पचास हुआ, पचास का आधा कितना, पच्चीस हुआ, पचास का आधा कितना, पच्चीस। आप बेशक यहां वन सेवन फाइव डिग्री लिख दीजिए, कितना डिग्री, एक सौ पिचहत्तर डिग्री, कितना डिग्री, एक सौ पिचहत्तर डिग्री। अब चलते हैं आगे कि जो पचास है किससे गुणा, छह से, मतलब छह पंचे तीस। यहां जो मान आया कितने डिग्री का आया बताओ, तीन सौ डिग्री का, कितने डिग्री का, तीन सौ डिग्री का। अब बताओ यार एच का मान एक सौ पिचहत्तर है, एम का मान तीन सौ है, हम अंतराल ज्ञात कर सकते हैं ना। और दोस्तों अगर आपको अंतराल ज्ञात करना है, क्या ज्ञात करना है, अंतराल, तो 300 में से 175 कम करना होगा, 300 में से 175 कम करेंगे तो अंतराल आपके सामने आएगा 125 डिग्री। कितना डिग्री होने वाला है, 125 डिग्री। कितना डिग्री, 125 डिग्री। 300 में से 175 कम करेंगे तो अंतराल होने वाला है 125 डिग्री। चलो यार 125 अंतराल है, लेकिन बात याद रखना अंतराल कमजोर पक्ष के साथ होता है। याद रह जाएगा, अंतराल कमजोर पक्ष के साथ रहता है। क्या कमजोर, देखो इधर एक सौ पिछहत्तर है, तीन सौ है, कम किसके पास है? इसके पास तो बेशक नहीं है, इसके पास एक सौ पिछहत्तर। तो अंतराल किसका साथ देगा? कमजोर का। यानी ये जो 125 डिग्री आंसर आया है ना, ये 125 डिग्री एक आंसर और बनेगा और वो बनेगा एच टू एम। क्या बनेगा? एच टू एम। घंटे से मिनट, घंटे से मिनट और घंटे से मिनट की सुई के मध्य जो एंगल है वो कितना डिग्री का? 125। दोस्तों अगर एक एंगल आ गया ना तो दूसरा एंगल बताने में कोई समस्या नहीं है, क्योंकि पूरी घड़ी कितने डिग्री के? 360 डिग्री की, उसमें से एक एंगल 125 है, अगर दूसरा एंगल चाहिए तो 360 में से माइनस करेंगे 125। That's all clear दीजिएगा। अगर एम टू एच पूछे की करना है यार, 360 माइनस 125, आप कहने वाले 5 3 और यहां 2, तो कितना आंसर आया? 235। कितना आया? 235। कितना आया? 235। तो दोस्तों एच टू एम तो 125 है और एम टू एच कितना है? 235। बस आपको जो याद रखने वाली बात है ना, ये बात याद रखनी है कि अंतराल हमें ज्ञात करना आता है, अंतराल कमजोर पक्ष के साथ होता है। किसके साथ होता है? कमजोर पक्ष के। एच के पास कम है तो एच टू एम और एम के पास कम है तो एम टू एच। याद रह जाएगा। चलते हैं ऐसे क्वेश्चनों की ओर आगे अपन। दो चालीस कितना है दोस्तों? दो बज के चालीस मिनट। अब दो चालीस आपको दे रखा है, फर्स्ट ऑफ ऑल वही कार्य करेंगे, गुणा तीस से, बताओ तीस तो नहीं साठ, बीस का आधा, चालीस का आधा बीस, यानी मल्टीप्लाई तीस से। एक बार आप क्या करेंगे इसका, एक बार आप करने वाले आधा और एक बार मल्टीप्लाई छह से, आधा करोगे बीस आएगा। क्या टोटल मान बताओ इसका अस्सी हुआ। एच का मान कितना है दोस्तों? अस्सी। एम की बात करूं ना मैं, ये गुणा होना है छह से, छह चौके चौबीस, दो सौ चालीस। एच अस्सी है, एम दो सौ चालीस है, बीच में एक महानुभाव होता है उसको कहते हैं अपन अंतराल। क्या कहते हैं? अंतराल। तो अगर दोस्तों आपको अंतराल चाहिए, क्या चाहिए? अंतराल, तो बड़े में से क्या माइनस करना होगा? छोटा। अगर 240 में से 180 माइनस करूं तो अंतराल बताइए हमारे सामने 160 डिग्री आने वाला है क्या?
अंतराल कितना डिग्री आने वाला है? 160 डिग्री। कितने डिग्री? 160 डिग्री। चलो यार, बेशक 160 डिग्री अंतराल आया, लेकिन आपको पता है अंतराल 160 है, लेकिन अंतराल के साथ साथ एक कोण भी है, या तो H to M है या है M to H। वो कैसे मैनेज करेंगे आप? अंतराल हमेशा कमजोर पक्ष का साथ देता है। अगर H के पास कम है तो आप लिखेंगे H to M, अगर M के पास कम है तो आप लिखोगे M to H। उसकी स्थिति यहां से स्पष्ट होने वाली है। यहां बताओ कम किसके पास है? H के पास। तो सीधी सी बात है, मैं H to M पूछने की बारी आएगी तो मेरा आंसर जो रहने वाला है क्या रहने वाला है? 160। अगर दोस्तों आपको M to H पूछे, ये तो H to M हुआ, अगर आपसे पूछे M to H, क्या पूछे? M to H, इसकी बारी आएगी तो इसका जो आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है? 360 माइनस 160, यानी 360 में से अगर 160 माइनस करोगे तो इसका जो आंसर रहेगा कितना आएगा? 200। कितना डिग्री दोस्तों? 200। तो बताइए एच टू एम एक सौ साठ और एम टू एच कितने डिग्री? 200 डिग्री। एम टू एच कितने डिग्री? 200 डिग्री। ये आपके द्वारा लिखा जाएगा। ऐसे एक दो क्वेश्चनों के बारे में और बात करते हैं अपन दोस्तों। मान लीजिएगा दस बज के दस मिनट समय, समय है दस बज के दस मिनट, और देखिए दस बज के दस मिनट समय है, इसको अपने को क्लियर करना है तो कैसे देखो, ये जो दस होगा ना किससे गुणा होगा? तीस से। सीधी बात है तीस से गुणा, इसका एक बार आधा करना है, ये गुणा किससे? छह से। जैसे तीस से गुणा करोगे बताओ कितना आएगा? तीन सौ। दस का आधा पांच, ये दस किससे गुणा? छह से, कितना होने वाला है? साठ। तो बताओ यार एच का मान है 305 डिग्री, एम का मान है 60 डिग्री, एम का मान कितने डिग्री? 60। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं अपन, अगर दोस्तों अंतराल बताना क्या दो, इन दोनों का अंतर लेंगे कि नहीं लेंगे, और अंतर कितना है 245 डिग्री। बताओ कितना डिग्री? मैं कह दूंगा अंतर है 245 डिग्री, अंतराल है 245 डिग्री, अंतराल है 245 डिग्री। अब ये 245 डिग्री अंतराल तो है, लेकिन अंतराल के साथ एक कोण भी है, या तो एच टू एम या है एम टू एच, या तो एच टू एम या है एम टू एच। वो कैसे मैनेज करेंगे? अंतराल बताओ कमजोर का साथ देता है शक्तिशाली का? कमजोर का। कम बताओ किसके पास है? एम के पास। तो इसके सामने मैं लिखने वाला हूं एम टू एच। क्या लिखने वाला हूं? M to H.
अगर दोस्तों अपने से पूछ ले कि एच टू एम कितना होगा, क्या होगा एच टू एम, तो किसमें से कम करना है, 360 माइनस 245। जैसे ही 360 में से 245 माइनस करोगे, इसका जो आंसर बन के आने वाला है, बताओ आंसर कितना आने वाला है, 115 के, कितना डिग्री, 115 डिग्री। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों इसमें आ सकते हैं। एक लास्ट क्वेश्चन के और बारे में अपन बात कर लेते हैं दोस्तों, जिसमें आपसे कैसा पूछा चाहे तो कैसे आप आंसर देंगे। ठीक है दोस्तों, देखिएगा लास्ट क्वेश्चन है जो है, इसमें आपको दे दिया कि यार यहां समय हो रहा है आठ बज के दस मिनट, आठ बज के दस मिनट समय है। अब देखो आठ बज के दस मिनट समय पर बताना है तो क्या करेंगे अपन, सीधी सीधी बात है, इस आठ को जो गुणा करेंगे ना, वो गुणा किससे करेंगे, तीस से। ये जो आठ गुणा होने वाला है, मल्टीप्लाई होने वाला है, ये तीस से मल्टीप्लाई होने वाला है। दस का अपन क्या करने वाले हैं, एक बार आधा करने वाले हैं, एक बार दस किससे गुणा होने वाला है, छह से गुणा होने वाला है। जैसे आठ तीस को तीस से गुणा करेंगे, क्या लिखा जाएगा, आठ तीस चौबीस दो सौ चालीस। जैसे दस का आधा करोगे बताओ कितना होगा, पांच। तो बताओ 240 प्लस पांच बराबर कितना होगा, 245। 240 प्लस पांच बराबर जो लिखा जाएगा कितना लिखा जाएगा, 245 डिग्री। ये बताओ दस छह से गुणा होगा, बताओ कितना होगा, 60। कितना डिग्री होगा, 60। यहां 245, यहां कितना है, 60। अगर 245 में से अपन 60 कम करते हैं तो जो अंतराल आता है ना, अंतराल, क्या अंतराल एक होने वाला है? अंतराल जो आएगा ना, अंतराल कितना होगा, एक और अगर अंतराल एक है तो दोस्तों आपको पता है अंतराल के साथ साथ एक कोण भी होता है, या तो होता है एच टू एम या होता है एम टू एच। और ये जो साथ देता है अंतराल, हमेशा किसका साथ देता है, कमजोर पक्ष का साथ देता है। और कमजोर बताओ किसके साथ है, मिनट के साथ कम है। तो बताओ इसके सामने क्या लिखने वाले हैं अपन, लिखने वाले हैं एम टू एच। अगर एम टू एच एक सौ पिचासी है और अगर अपने को एच टू एम पूछा गया है तो क्या करोगे, 360 में से माइनस करना है एक सौ पिचासी। तो जैसे ही जीरो में से पांच माइनस करोगे, देखो यहां पांच आने वाला है। आगे देखिए पांच पंद्रह में साठ कम करोगे सात, और यहां आपके द्वारा जो लिखा जाएगा वो कितना डिग्री लिखा जाएगा, एक सौ पिचहत्तर डिग्री। कितना डिग्री, एक सौ पिचहत्तर डिग्री। कितना डिग्री, एक सौ पिचहत्तर डिग्री। तो सही जो आंसर आएगा एच टू एम एक सौ पिचहत्तर होगा, एम टू एच एक सौ पिचासी होगा। और जो अंतराल की भी बात करूं, अंतराल कितना होगा, एक सौ पिचासी। मैं कह सकता हूं कि अंतराल अंतर के साथ साथ एक कोण का भी प्रतिनिधित्व करता है। ये थी दोस्तों घड़ी की पहली टाइप, जिसमें बेसिक कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर था और बेसिक के साथ साथ पूरे एंगल, कई बार एच का पूछता है, कई बार एम का पूछता है, कई बार एच टू एम, कई बार एम टू एच। लेकिन एक ध्यान रखना, अंतराल हमेशा कमजोर पक्ष का साथ देता है दोस्तों। तो आगे मुलाकात होगी अगले पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।